हेलो फ्रेंड्स, halla bol family में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं प्रोफेशनल तरीके से wall putty कैसे बनाएँ। तो इसके लिए हमको ज़रूरत के मुताबिक पानी लेना होता है और इसमें ऐड करना पड़ता है पीओपी और तीन भाग पुट्टी और एक भाग POP means three by one का रेशो हमें इसमें रखना होता है। यदि आपको गड्ढे भरने हैं तो आपको पीओपी ज़्यादा मिलाना होगा और यदि इस प्रकार से केवल वॉल ख़राब है तो हम केवल पुट्टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार थ्री बाय वन का रेशो मिलाने के बाद हमें इसको अच्छे से हाथ से मिलाना होता है। बिल्कुल भी इसमें गुठले नहीं पड़ने चाहिए और तब ये एक प्रकार से बहुत ही अच्छी तरह पुट्टी तैयार होती है। और जब हम महसूस करते हैं कि जब हमारे यहाँ छोटी मोटी दरार या कोई वॉल ख़राब हो जाती है तो हमें मज़दूर नहीं मिलता, तो उस समय हमें लगता है कि अगर हमें बिरला पुट्टी बनाना आता तो हम खुद उस पर दीवार पर अप्लाई करके उसको स्मूथ बना लेते और हल्का बहुत पेंट या डिज़ाइन कोई कर देते तो वो वॉल सुंदर लग सकती थी। क्योंकि छोटी मोटी वॉल ख़राब हो या छोटा मोटा कोई काम हो तो आपको अच्छी तरह कारीगर भी नहीं मिलता छोटे काम के लिए और बहुत ही हमको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। यही दिक्कत मैंने महसूस की और अब इस समय मेरे यहाँ पुताई का काम हो रहा है तो मुझे लगा आगे कभी इस प्रकार की समस्या ना हो तो मुझे पुट्टी बनाना आ जाना चाहिए। तो चलिए अब देखते हैं इसको अप्लाई करने का तरीका। तो सबसे पहले हमको इफ़ेक्टेड वॉल को इस प्रकार से पत्ती से साफ़ कर लेना है साइड से, और फिर हमको पत्ती की ही सहायता से इस पर तैयार पुट्टी को अप्लाई करना है। ये देखिए, और साफ़ करने के बाद हमें इसको कैसे अप्लाई करना है, ये देखिए इस प्रकार से हमको इसे अप्लाई करना है पत्ती की सहायता से, और एक सा कर देना होता है। और पत्ती इसमें तिरछी चलेगी, खड़ी पत्ती नहीं चलानी है। और जो भी एक्स्ट्रा है वो इस प्रकार से देखिए पत्ती पर लिया और इस प्रकार से देखिए खड़ी नहीं चलानी है पत्ती, हमें तिरछी पत्ती, ये देखिए तिरछी पत्ती चलानी है, खड़ी नहीं चलानी है। और इस प्रकार अच्छी तरह wall putty लगाने के बाद इसे सूख जाने देना होता है और फिर सूख जाने के बाद उसे रेगमाल से घिसा जाता है और फिर हम उस पर कोई भी पेंट करके, बेस पेंट करके और हम अपनी कोई भी पेंटिंग करके दीवार को सुंदर बना सकते हैं।